हेलो फ्रेंड्स, मेरे palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। तो आज हम एनालिसिस करेंगे सैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीज़ें हमें सीखने के लिए मिलती हैं। तो एज यूजुअल शुरू करूंगा फिंगर्स के एनालिसिस से, उसके बाद चेक करेंगे फिंगर्स की सेटिंग को एंड माउंट्स को, और सबसे लास्ट में हम चेक करेंगे लाइंस को। इस तरह से पूरे हैंड का जो एनालिसिस हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूं, साथ साथ ड्रॉ करता जाऊंगा आपके लिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपको बताना चाहूँगा, यह जो नंबर आपको आपकी स्क्रीन के ऊपर नज़र आ रहा है यह मेरा WhatsApp नंबर है। अगर आप भी अपने हाथ की वीडियो बनवाना चाहते हैं या फ़ोन कंसल्टेशन लेना चाहते हैं तो आप हमें WhatsApp के ज़रिए, सिग्नल के ज़रिए या फिर टेलीग्राम के ज़रिए मैसेज सेंड कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी जो हथेली है कुछ इस तरह से एक स्क्वायर शेप में नज़र आ रही है, जो इंडिकेट करती है एक हार्डवर्किंग टाइप की नेचर को। और अगर इनकी फिंगर्स को चेक किया जाए तो आप यहाँ पर देखेंगे फिंगर्स काफ़ी अच्छी लंबाई में नज़र आ रही हैं, लेकिन साथ ही साथ फिंगर्स का झुकाव अंदर की तरफ, यह शनि फिंगर है, आप देख सकते हैं बाकी की फिंगर्स कुछ इस तरह से अंदर की तरफ आपको हल्का सा झुकाव लिए हुए नजर आएंगी। इस तरह का झुकाव होने की वजह से नेटिव के भीतर थोड़ी वैराग्य की भावना रह सकती है, लेकिन ओवरऑल देखा जाए तो इनकी फिंगर्स काफ़ी थिक है। यहाँ से आप देख सकते हैं फिंगर्स की थिकनेस को, जो दर्शाती है काफ़ी अच्छी एनर्जी एंड स्टेमिना को। और अगर हम पर्टिकुलर फिंगर्स की बात करें तो शनि फिंगर यहाँ पर काफ़ी अच्छी लंबाई में नजर आ रही है। शनि फिंगर का अच्छी लेंथ में होना, थिक होना इंडिकेट करता है कि नेटिव की एनर्जी एंड स्टेमिना तो काफ़ी अच्छा रहेगा ही, साथ ही साथ ऐसे व्यक्ति काफ़ी हार्डवर्किंग होते हैं और डिसिप्लिन्ड नेचर के होते हैं। अपनी इन्हीं खूबियों की वजह से जीवन में काफ़ी अच्छी तरक्की कर पाने में ऐसे व्यक्ति कामयाब रहते हैं। अगर हम बात करें इनकी इंडेक्स फिंगर की तो यह फिंगर आप देखेंगे लंबाई में इनकी सूर्य फिंगर के लगभग इक्वल पहुंचती हुई। अगर यह फिंगर भी अच्छी लंबाई में हो तो नेटिव की लीडरशिप क्वालिटीज काफ़ी अच्छी रहती हैं। ऐसे व्यक्ति दूसरों को रास्ता दिखाने वाले होते हैं, काफ़ी स्पिरिचुअल टाइप की नेचर ऐसे व्यक्ति की देखी जा सकती है और एक नॉलेजेबल पर्सनैलिटी ऐसे व्यक्ति की रहती है जिनकी इंडेक्स फिंगर यानी गुरु की फिंगर अच्छी लेंथ में हो। अगर हम सूर्य फिंगर की बात करें तो आप यहाँ पर देख सकते हैं सूर्य फिंगर की लंबाई हमें यहाँ पर बृहस्पति फिंगर से भी थोड़ी ज्यादा नजर आ रही है। इस फिंगर का अच्छी लेंथ में होना इंडिकेट करता है कि नेटिव के भीतर काफी अच्छी क्रिएटिव और आर्टिस्टिक क्वालिटीज रहने वाली हैं।
ऐसे व्यक्ति एक बहुत अच्छा सोशल सर्कल बना पाने में भी अपने जीवन में कामयाब रहते हैं, जिनकी सूर्य फिंगर अच्छी लेंथ में हो। लेकिन साथ ही साथ ऐसे नेटिव थोड़े रिस्क टेकर हो सकते हैं। कई बार अपनी धन की इन्वेस्टमेंट्स के मामले में भी रिस्क लेने की रुचि इनके भीतर रहती है। अपने धन को ऐसी जगहों पर इन्वेस्ट करने की रुचि रख सकते हैं जहां पर लॉस की संभावनाएं भी हों, जैसे शेयर मार्केट है, क्रिप्टो करेंसीज है, म्यूचुअल फंड्स हैं, ऐसी चीज़ों की तरफ भी इनका ध्यान जा सकता है। अगर हम बात करें इनकी सबसे छोटी यानी मरकरी फिंगर की, तो आप यहाँ पर देखेंगे मरकरी फिंगर यहाँ पर हल्की सी लो सेट नजर आ रही है। आप देख सकते हैं इनकी बाकी की सभी फिंगर्स काफी ऊपर से शुरू होती हुई, जबकि इनकी मरकरी फिंगर काफी नीचे से यहाँ से शुरू होती हुई, जिसकी वजह से इसे हम लो सेट फिंगर में कंसिडर करेंगे। लो सेट होना किसी फिंगर का भी नेटिव को कुछ वीकनेस देता है, जैसे इस तरह की फिंगर होने से थोड़ी शाई टाइप की नेचर रह सकती है और साथ ही साथ हेजिटेशन वाला स्वभाव देखा जा सकता है। लेकिन ओवरऑल अगर देखा जाए तो फिंगर की लेंथ में कमी नहीं है या फिंगर लंबाई में अच्छी है, बिल्कुल सीधी है, जिसकी वजह से कम्युनिकेशन स्किल्स काफी बेहतर इनके देखे जा सकते हैं। आप देख सकते हैं फिंगर्स के बीच में गैप मौजूद है। कुछ इस तरह के गैप्स फिंगर्स के बीच में होना नेटिव को खर्चीला बनाते हैं। ऐसे व्यक्ति धन को ज्यादा देर तक अपने पास रोक कर नहीं रख पाते जिनकी फिंगर्स के बीच में इस तरह के गैप्स मौजूद हों। चलिए आगे बढ़ते हैं और चेक करते हैं इनके सभी माउंट्स को। उसके बाद हम चेक करेंगे इनकी सभी रेखाओं को भी। यहां पर आप देख सकते हैं इनका जो गुरु पर्वत है काफी अच्छा नजर आ रहा है। गुरु पर्वत उभरा हुआ है। यह एरिया आप देख सकते हैं आपको काफी उठा हुआ नजर आएगा। बृहस्पति माउंट जिन लोगों का उठा हुआ होता है, ऐसे व्यक्ति बहुत ही स्पिरिचुअल माइंडेड होते हैं, एक ज्ञानवान टाइप की पर्सनैलिटी। साथ ही साथ आपको इस एरिया पर एक इस तरह की रेखा नजर आएगी जो बहुत ही बारीक रेखा इनके हाथ में। इस तरह की रेखा को रिंग ऑफ सोलोमन कहा जाता है। गुरु वलय का नाम भी इसको हिंदी में दिया जाता है। इस तरह का चिन्ह अगर हाथ में बन रहा हो तो ऐसे व्यक्ति आदर्शवादी होते हैं, आध्यात्मिक होते हैं और थोड़ी वैराग्य की भावना इनके भीतर बढ़ जाती है। खास तौर पर ऐसे नेटिव 40 की एज के बाद कोई ना कोई स्पिरिचुअल ऑर्गेनाइजेशन ज्वाइन कर सकते हैं, किसी ना किसी सोशल वर्किंग ऑर्गेनाइजेशन के साथ जुड़ने की संभावनाएं इनकी बढ़ जाती हैं जिनके हाथ में इस तरह का गुरु वलय बनता हो। लेकिन साथ ही साथ यह गुरु वलय व्यक्ति को काफी अच्छा मान सम्मान समाज में दिलवाता है। ऐसा गुरु वलय होने से नेटिव को 40 वर्ष की एज के बाद समाज में काफी अच्छा मान सम्मान और प्रतिष्ठा जरूर मिलती है। इसके साथ साथ आप देखेंगे कुछ छोटी छोटी रेखाएं जिन्हें हम प्रोग्रेस लाइंस कहते हैं, इनकी जीवन रेखा से उठ रही हैं कुछ इस तरह से। इस तरह की रेखाओं का गुरु पर्वत की तरफ बढ़ना बहुत ही अच्छा माना जाता है। ऐसे व्यक्ति जिनके हाथ पर ऐसी प्रोग्रेस लाइंस मौजूद होती हैं, जीवन में काफी अच्छी तरक्की कर पाने में कामयाब रहते हैं, काफी अच्छी निरंतर प्रोग्रेस ऐसे व्यक्ति के जीवन में देखी जा सकती है। बात करते हैं इनके शनि पर्वत की।
आप देखेंगे यह एरिया, यह शनि का जो एरिया है इनके हाथ में, यह हमें थोड़ा सा दबता हुआ नजर आ रहा है। शनि माउंट का दबना यहाँ पर दर्शाता है कि नेटिव को जीवन में संघर्ष अधिक करना होगा, अपने कंफर्ट जोन से निकलकर ऐसे व्यक्ति को काम करना पड़ता है जिनका शनि माउंट दब रहा हो। और आप यहाँ पर देखेंगे शनि रेखा भी बीच में आकर रुकती हुई आपको नजर आएगी, आगे चलकर थोड़ी सी वीक होती हुई, जिस वजह से जीवन में काफी ज्यादा मेहनत ऐसे व्यक्ति को करनी पड़ती है। यहाँ से शुरू होने वाली शनि रेखा आपको इस एरिया तक कराकर उसके बाद यह रेखा दोबारा से कुछ इस तरह से चल रही है जो बहुत ही बारीक रेखाओं के रूप में ऊपर की तरफ बढ़ रही है। लगभग 36 के आसपास की एज में चलकर यह रेखा हमें थोड़ी सी कमजोर होती है, उसके बाद फिर से दोबारा से शुरू होती हुई और आगे चलकर फिर से यह रेखा हमें थोड़ी सी वीक होती हुई नजर आ रही है। इस तरह की गैप्स का होना, इस तरह की ब्रेक्स का होना इंडिकेट करता है कि नेटिव के जीवन में काफी उतार चढ़ाव रह सकते हैं। लेकिन अच्छी बात क्या है कि यह रेखा माइंड लाइन के ऊपर दोबारा से हमें बनती हुई नजर आ रही है, जिसकी वजह से लाइफ में भले ही कुछ अप्स एंड डाउन्स तो रहेंगे, लेकिन काफी अच्छी प्रोग्रेस भी इनको जरूर मिलेगी। इसी के साथ साथ इसी शनि रेखा के माध्यम से हथेली में एक धन त्रिकोण बनता है। आप देख सकते हैं यह जो रेखा है यह भाग्य रेखा है, और यह जो रेखा है जिसको हम मरकरी लाइन कहते हैं, और यह तीसरी लाइन जिसको माइंड की लाइन कहा जाता है। तीनों रेखाओं के मिलने से यहाँ पर जो त्रिकोण बनता है यह काफी कमियों को दूर कर देता है। ऐसा धन त्रिकोण जिनके हाथ में बन जाता है, ऐसा व्यक्ति अपनी मेहनत के बलबूते पर धीरे धीरे कर कर काफी अच्छा धन संचय कर पाने में कामयाब जरूर होता है। अगर हम इनके सूर्य पर्वत की बात करें तो आप यहाँ पर देखेंगे सूर्य पर्वत का जो एरिया है अंदर की तरफ दबता हुआ हमें नजर आ रहा है। सूर्य माउंट अगर दब रहा हो तो नेटिव को एप्रिसिएशन नहीं मिल पाती, जिसको हम यश की कमी कहते हैं। सूर्य माउंट के दबने की वजह से नेटिव दूसरों की कितनी भी हेल्प कर ले, दूसरों के लिए कितना भी काम कर ले, बदले में कोई रिवार्ड नहीं मिल पाता, कोई एप्रिसिएशन नहीं मिल पाती, जो इन्हें अपनी लाइफ में इस तरह की चीजें फेस करनी पड़ सकती हैं। मरकरी की बात की जाए तो आप यहाँ पर देखेंगे इनका जो मरकरी का एरिया है हल्का सा लो सेट है, लेकिन मरकरी माउंट आपको यहाँ पर उभरा हुआ नजर आएगा, जो बहुत ही अच्छी बात है। मरकरी माउंट का उठा हुआ होना नेटिव के कम्युनिकेशन स्किल्स को एनहेंस करता है। साथ ही साथ आप देखेंगे यहाँ पर आपको कुछ छोटी-छोटी खड़ी रेखाएं भी इस माउंट के ऊपर नजर आएंगी। इस तरह की रेखाओं को हीलिंग लाइंस का नाम दिया जाता है। ऐसी रेखाएं अगर हाथ में मौजूद हों तो नेटिव दूसरों की मदद करने वाला होता है। अपने शब्दों से, अपने कर्मों से, अपनी सलाह या कंसल्टेशन से लोगों की प्रॉब्लम्स को दूर करने की काबिलियत ऐसे व्यक्ति के भीतर देखी जा सकती है। अगर हम देखें इनके हाथ में मरकरी लाइन को तो आपको यह रेखा कुछ लैडर फॉर्मेशन में नजर आएगी, थोड़ी सी ब्रोकन है बीच में, जिस वजह से बिजनेस एक्यूमेन थोड़ा सा कमजोर हो सकता है और ऐसी ब्रेक्स होने की वजह से नेटिव को डाइजेस्टिव सिस्टम से संबंधित दिक्कतों का सामना भी अपने जीवन में करना पड़ सकता है। बात करते हैं इनकी मेजर लाइंस की, तो आप यहाँ पर देखेंगे इनके हाथ में इनकी जो हार्ट लाइन है कुछ इस तरह से स्ट्रेट चलती हुई यहाँ तक पहुँचने के बाद एक और ब्रांच ऊपर की तरफ, जिस वजह से थोड़ी इमोशनल नेचर रहेगी। अदरवाइज बिल्कुल स्ट्रेट हार्ट लाइन का होना नेटिव को बहुत ज़्यादा प्रैक्टिकल बनाता है, लेकिन इस ब्रांच के होने की वजह से नेटिव को इसका लाभ मिलेगा, जिस वजह से थोड़ी इमोशनल टाइप की पर्सनैलिटी और केयरिंग टाइप की पर्सनैलिटी ऐसे व्यक्ति की देखी जा सकती है। उसी के साथ साथ आपको हार्ट लाइन में कुछ हल्की ओवरलैपिंग यहाँ पर नजर आएगी इस एरिया में। इस तरह की ओवरलैपिंग का होना या किसी तरह का कोई आइलैंड या ब्रेक अगर हार्ट लाइन पे नजर आए, उसकी वजह से नेटिव को मिडिल एज के बाद थोड़ी दिक्कतें, ब्लड प्रेशर जैसी प्रॉब्लम्स या कुछ कोलेस्ट्रॉल जैसी दिक्कतें होने की संभावना रहती है। इसीलिए इन्हें अपने हार्ट की हेल्थ को लेकर भी काफ़ी ज़्यादा अलर्ट रहने की ज़रूरत है। अगर हम बात करें इनकी माइंड लाइन की, तो आप यहाँ पर देखेंगे माइंड लाइन काफ़ी अच्छी लंबाई में है। मस्तिष्क रेखा का अच्छी लेंथ में होना नेटिव को बहुत अच्छी मेमोरी देता है। ऐसे व्यक्ति पुरानी से पुरानी बातों को याद रखने में सक्षम होते हैं और यही वजह कई बार बनती है थोड़े तनाव और स्ट्रेस की भी, क्योंकि ऐसे नेटिव पुरानी बातों को भूल नहीं पाते, जिस वजह से कई बार इन्हें थोड़ा तनाव या स्ट्रेस हो सकता है। लेकिन ओवरऑल कोई मेजर इशू यहाँ पर हमें इनकी माइंड लाइन के जरिए नज़र नहीं आ रही। अगर हम इनकी जीवन रेखा की बात करें तो बहुत अच्छी और लंबी जीवन रेखा इनके हाथ में नज़र आ रही है, जिसकी वजह से नेटिव की जो एज है वो काफ़ी लंबी रहती है। आप देख सकते हैं यहाँ से शुरू होने वाली इनकी जीवन रेखा लगभग बिल्कुल हथेली में नीचे कलाई तक पहुंचती हुई, जिसकी वजह से नेटिव की जो एज है लगभग 75 से लेकर 80 के बीच रहने की संभावनाएं रहती हैं। लेकिन अगर बाकी की रेखाओं में कुछ फ्ला नजर आए तो थोड़ा सा अलर्ट होने की ज़रूरत भी रहती है। अगर हम देखें इनके शुक्र पर्वत को, तो वीनस का एरिया हल्का सा दबता हुआ नजर आ रहा है और वीनस माउंट के ऊपर कुछ बारीक रेखाएं, इस तरह की रेखाएं भी नजर आ रही हैं। ऐसी बारीक रेखाएं शुक्र पर्वत पर होने की वजह से मैरिड लाइफ में थोड़ी इंस्टेबिलिटी आ सकती है, लेकिन कोई मेजर इशू यहाँ पर नजर नहीं आ रहा। और इनके चंद्र पर्वत को अगर देखा जाए तो आप यहाँ पर देखेंगे मून एरिया पर आपको ऐसी बहुत सारी छोटी-छोटी रेखाएं नजर आएंगी। ऐसी छोटी-छोटी रेखाएं ट्रैवल तो देती हैं, लेकिन साथ ही साथ थोड़ा तनाव भी देती हैं। चंद्र एरिया के ऊपर ऐसी रेखाओं का होना अच्छा संकेत नहीं माना जाता। ऐसी रेखाएं होने से नेटिव को बेवजह की एंग्जाइटी होने की संभावनाएं यह रेखाएं बढ़ा देती हैं। तो दोस्तों ये कुछ एनालिसिस थे इनके हैंड के बारे में, और मेरी कोशिश यही रहती है कि सभी सवालों के जवाब एक ही वीडियो के थ्रू दे पाऊं, लेकिन फिर भी कोई ना कोई चिन्ह या सवाल रह जाता है, तो इनसे रिक्वेस्ट है कि अगर इनका कोई क्वेश्चन पेंडिंग है तो मुझे WhatsApp पे मैसेज करें। मेरा वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।